अंजलि को सिलाई का काम बहुत पसंद था। वो बचपन से सिलाई करती आई है। अंजलि के माता पिता बहुत गरीब थे। उन दोनों के पास दो वक्त की रोटी खाने तक के पैसे नहीं थे। तब पांच साल की अंजलि ने सिलाई सीखकर पूरे परिवार को खाना परोसा था। अंजलि बिटिया कितनी समझदार है, उसी की वजह से आज हमें खाना मिल रहा है। लेकिन अंजलि के माता पिता ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहे। एक एक्सीडेंट में दोनों का देहांत हो गया। उसके बाद से अंजलि अकेली ही रहने लगी। इस तरह अंजलि जवान हो गई। अंजलि बहुत सुंदर थी। वो खुद के लिए कपड़े सिलती थी और वही पहनकर कॉलेज जाया करती थी।
अरे यार वो देख अंजलि आ रही है। कितनी सुंदर है यार ये।
हाँ, और हर रोज कितने सुंदर कपड़े पहनकर आती है ये। मुझे तो बहुत अच्छी लगती है ये लड़की।
सभी अंजलि पर फिदा थे, इसीलिए पायल नाम की एक लड़की अंजलि से बहुत जलती थी। इस कॉलेज में सबसे सुंदर और मॉडर्न मैं हूँ, फिर भी सभी लोग सिर्फ अंजलि के पीछे क्यों पागल हैं? पायल का बड़ा भाई राजेश भी उसी कॉलेज में पढ़ता था। अंजलि से उसको प्यार हो गया। अंजलि भी राजेश से प्यार कर बैठी। दोनों के चक्कर के बारे में पूरे कॉलेज को पता चल गया। पायल ने राजेश से कहा, भैया आप इस लड़की से शादी नहीं कर सकते, ये गंवार है।
पायल, यह सब बोलकर तू अंजलि का अपमान कर रही है। मैं शादी करूंगा तो सिर्फ अंजलि से ही करूंगा।
दोनों भाई बहनों में झगड़ा शुरू हो गया। उस तरफ अंजलि मन लगाकर कपड़े सिलने लगी। वो बचपन से ही बड़े बड़े मॉडल्स की तस्वीर देखती आई है और वो मन ही मन एक फैशन डिजाइनर बनना चाहती है। मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं एक फैशन डिजाइनर का कोर्स कर सकूं। जो करना है मुझे ऐसे ही करना है। राजीव अंजलि को बहुत सपोर्ट करता है।
अंजलि, तुम बस आगे बढ़ो, मैं तुम्हारे साथ हूँ।
अंजलि काम करती रहती है। उसे लोगों से कपड़े बनाने के ऑर्डर मिलते हैं और उससे अंजलि की अच्छी कमाई भी हो जाती है। ऐसे ही कॉलेज खत्म हो जाता है और राजीव अंजलि से शादी कर लेता है। अंजलि को देखकर पायल और उसकी माँ जानकी चौंक जाते हैं। ये कौन है बेटा? ये तूने किससे शादी की है?
इसका नाम अंजलि है माँ, मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ।
भैया, तूने ये बहुत गलत किया है, इसका फल अच्छा नहीं होगा। अंजलि कुछ नहीं कहती, उसे राजीव से प्यार है। अंजलि अपने मायके से बस silai machine ही लेकर आई है। इस बात को लेकर जानकी उल्टी सीधी बातें करने लगती है। इस लड़की में तो तमीज नाम की कोई चीज ही नहीं है। अपने मायके से बस एक silai machine ले आई है। भला silai machine कौन लाता है? इसे कपड़े बनाने का शौक है माँ। यहाँ ये सब नहीं चलेगा। ये बात जानकी ने अंजलि से कह दी। सुनो, अगर तुम्हें यहाँ पर रहना है तो तुम्हें सिलाई छोड़नी होगी और घर के कामकाज में ध्यान देना होगा। लेकिन माँ जी, सिलाई मैं कैसे छोड़ सकती हूँ? ये तो मैं बचपन से करती आई हूँ। माँ जो कह रही है वो चुपचाप सुनो, नहीं तो निकाल दी जाओगी, समझी?
अंजलि को बुरा लगा। उसने ये बात राजीव को बताई। राजीव ने कहा,
अभी कुछ मत कहो उन्हें, तुम रात में सिलाई करना, कौन देखने आ रहा है?
अंजलि ने वही करना शुरू किया। सुबह से लेकर रात तक वो घर का काम करती रही और रात को बंद दरवाजे के पीछे उसने अपनी सिलाई का काम चालू रखा। जानकी और पायल मिलकर अंजलि से बहुत काम करवाते रहे और छोटी छोटी गलतियों पर भी अंजलि को उल्टी सीधी बातें सुनाने लगे। फिर भी अंजलि सब कुछ सहने लगी, लेकिन एक दिन राजीव ने ऑफ़िस से लौटकर कहा
आ, अंजलि, काम की वजह से मुझे एक महीने के लिए बाहर जाना होगा।
तो मुझे भी ले चलिए आपके साथ, यहाँ मैं दम घुट घुट कर मर जाऊँगी। लेकिन राजीव अंजलि को नहीं ले जा पाया। जानकी और पायल तो ऐसे ही मौके की तलाश में थे। अब देख बेटी, कैसे अंजलि को परेशान करती हूँ। जानकी ने अंजलि पर अत्याचार शुरू कर दिए। जानकी हर रोज अपनी सहेलियों को बुलाने लगी। बहू, आज मेरी पाँच सहेलियाँ आने वाली हैं, उन सबके लिए खाना बनाओ। अंजलि खाना बनाने लगी और पायल ने चुपके से खाने में बहुत ज़्यादा लाल मिर्च डाल दिया। खाना खाकर सभी गुस्सा हो गए। जानकी, तेरी बहू को तो खाना बनाना भी नहीं आता है क्या? हाँ हम लोगों को मारने पर तुली है तेरी बहू। जानकी की चारों सहेलियों ने अंजलि का अपमान किया, लेकिन एक सहेली ने कुछ भी नहीं कहा। कौशल्या, तू क्यों चुप है? जानकी, गलती तो सबसे होती है, इसमें इतना उल्टा सीधा कहने वाली क्या बात है? कौशल्या अच्छी है, उसे अंजलि पर दया आई। अंजलि रसोई में जाकर रोने लगी। कौशल्या bathroom जाने का बहाना करके रसोई में गई और अंजलि को समझाने लगी। रो मत अंजलि, जानकी ऐसी ही है। अंजलि ने रोते हुए उसके सपने के बारे में बता दिया। मुझे सिलाई करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन माँ जी मुझे करने ही नहीं देती। मुझे फ़ैशन डिज़ाइनर बनना है। अरे, ये तो बहुत अच्छी बात है। मेरी बहू इसी इंडस्ट्री में है, मैं आज ही उससे तुम्हारी बात करवाती हूँ। ये सुनकर अंजलि खुश हो गई। रात को कौशल्या की बहू नेहा ने अंजलि को कॉल किया। यहाँ अगले ही महीने एक फैशन शो है, तुम उसमें भाग ले सकती हो। उसके लिए तुम्हें एक अच्छा सा ड्रेस बनाकर लाना होगा। अंजलि को उसका सपना सामने दिखने लगा। अंजलि काम पर लग गई। वो रात को जगकर ड्रेस बनाने लगी, इसीलिए उसे घर के काम करते हुए नींद आने लगी। ये देखकर पायल को शक हुआ कि अंजलि रात को क्या करती है जो दिन में इतनी नींद आती है। हम्म मुझे देखना पड़ेगा। पायल ने रात को खिड़की से झाँक कर सब कुछ देख लिया और घर में जैसे तूफ़ान आ गया। पायल और जानकी ज़बरदस्ती अंजलि के कमरे में घुस आए। ये क्या कर रही हो तुम? मैंने कहा था ना कि यहाँ ये सब नहीं चलेगा। ये बोलकर जानकी ने अंजलि की silai machine तोड़ डाली। अंजलि रो पड़ी। ये क्या किया आपने? ये silai machine ही तो मेरा सब कुछ था, आपने इसे तोड़ दिया। <laughs> हाँ, अब तुम्हें तोड़ने की बारी है। ये बोलकर जानकी ने अंजलि को घर से निकाल दिया। अंजलि रोती हुई चल पड़ी। अब मैं क्या करूँ? कहाँ जाऊँ मैं? वो भी तो घर पर नहीं है। अंजलि एक जंगल में पहुँच गई और पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगी। तभी उसे एक चीख सुनाई दी। बचाओ बचाओ! अंजलि ने ये चीख सुनकर इधर उधर देखा तो उसे एक पंछी जख्मी होकर जंगल में पड़ी हुई दिखी। अंजलि उसके पास गई।
हे भगवान, इसके शरीर से तो खून निकल रहा है। अंजलि ने पानी से खून साफ किया और जंगल से जड़ी बूटी लाकर उस पंछी को ठीक किया और तभी वहां एक चमत्कार हो गया। वो पंछी जंगल की देवी में बदल गई। अंजलि, मैं पंछी के रूप में तुम्हारी परीक्षा ले रही थी। तुम्हारा दिल बहुत साफ है, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, लेकिन तुम इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रही हो? अंजलि ने जंगल की देवी को सब कुछ बताया। देवी ने कहा, ये बात है, ठीक है, मैं तुम्हें एक जादुई silai machine देती हूँ। इससे तुम जैसे कपड़े बुनना चाहोगी वैसे कपड़े एक चुटकी में बुन सकती हो और इस silai machine को कोई तोड़ भी नहीं सकता। अंजलि को जादुई silai machine मिल गई। अंजलि ने जंगल में बैठकर ही अच्छे अच्छे डिजाइन के कपड़े बनाना शुरू कर दिया और दस अच्छे कपड़े रातों रात तैयार हो गए। उन कपड़ों को लेकर वो फैशन शो में चली गई। नेहा अंजलि का ही इंतजार कर रही थी। अंजलि आओ आओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, लेकिन तुम्हारे पास तो मॉडल नहीं है। तुम्हारे इन कपड़ों को पहनकर स्टेज पर कौन चलेगा? अंजलि को कुछ समझ में नहीं आया। उसने कह दिया, मैं खुद चलूंगी। अंजलि ने उन कपड़ों को पहनकर स्टेज पर वॉक किया और वो फर्स्ट आ गई। उसे लाखों रुपए का प्राइज मिला। एक कंपनी से उसे कपड़ों का ऑर्डर भी मिल गया। अंजलि की लाइफ चेंज हो गई। उसने एक घर खरीद लिया। उस तरफ राजेश घर लौटा तो वो अंजलि को ढूंढने लगा। पायल ने सब कुछ बता दिया। राजेश गुस्सा हो गया और अपनी माँ और बहन को उल्टी सीधी बातें सुनाकर बाहर चला गया और फिर वो अंजलि के पास जाकर उसी के साथ रहने लगा। इस बात से जानकी गुस्सा हो गई। मेरे बेटे को छीन लिया, ठीक है, मैं उस अंजलि की बच्ची को मजा चखा कर ही रहूंगी। ये बोलकर रात को जानकी और पायल अंजलि के घर में चुपके से घुस गए और silai machine के पास चले गए। इस silai machine की वजह से ही सब कुछ हो रहा है। ये बोलकर जानकी ने उस मशीन को तोड़ने की कोशिश की, लेकिन तभी अचानक से उस मशीन से धागा अपने आप निकलने लगा और उस धागे ने जानकी और पायल को एक साथ बांध दिया। बचाओ, हमें बचाओ, बचाओ, बचाओ। अंजलि और राजेश वहां पर चले आए और चोरी छुपे घर में घुसने के जुल्म में दोनों को पुलिस के हवाले कर दिया और इसके बाद अंजलि राजेश के साथ खुशी खुशी रहने लगी। सुपर्णा को सुबह सुबह पेट दर्द होने लगता है। उसके पेट में गैस हो गई है। आय हाय, ये कल रात के राजमा चावल खाने का नतीजा है, अब इसे निकालना पड़ेगा। सुपर्णा हाथ में लोटा लेकर घर से निकल जाती है। घर से थोड़ी दूर एक तालाब के किनारे पॉलीथीन से घिरा हुआ शौचालय है उन लोगों का, इसीलिए उस शौचालय का दरवाजा ठीक से बंद नहीं होता है। सुपर्णा जल्दी जल्दी वहां जाती है और जोर से दरवाजा खोल देती है और जोर से चिल्लाती है, हाय राम, ये क्या देख लिया मैंने। असल में शौचालय में उसका ससुर मोतीलाल बैठकर शौच कर रहा था। सुपर्णा ने वही देख लिया।
मोतीलाल भी शर्म के मारे शौचालय से उठ गया और कपड़े पहनकर बाहर आ गया।
क्या बहू, घुसने से पहले एक बार पूछ तो लेती।
असल में बहुत ज़ोर से लगी थी बाबूजी।
जो भी है, ये बात किसी को बताना मत।
सुपर्णा बहुत शर्मा गई। वो शहर की लड़की है, उसे इन सब बातों की आदत नहीं है। सुपर्णा बहुत भोली भाली लड़की है। अंकुश से प्यार करते वक्त उसके दिमाग में ये नहीं आया था कि अंकुश का घर गाँव में है।
सुपर्णा, गाँव और शहर में बहुत अंतर होता है। मेरा घर गाँव में है, तुम वहाँ जाके रह पाओगी ना?
प्यार के लिए मैं सब कुछ कर सकती हूँ अंकुश। लेकिन सुपर्णा को ये नहीं पता था कि प्यार के लिए अपनी इज़्ज़त को भी दाव पर लगाना पड़ेगा। शादी के बाद सुपर्णा एक लंबा सा रास्ता तय करके इस घर में आई। रास्ते में ही उसे बहुत तेज टॉयलेट लगी थी। अंकुश ने कहा था,
सुपर्णा, यहीं किसी झाड़ी के पीछे कर लो।
नहीं नहीं, मुझे बाहर खुले में ये सब करने की आदत नहीं है। मैं तुम्हारे घर पहुंचकर ही करूँगी। अंकुश अपने ही मन में सोचने लगा।
अरे, अब इसे कैसे बताऊँ कि मेरे घर पे भी शौचालय नहीं है, झाड़ियों में ही जाना पड़ता है।
अंकुश ने कुछ नहीं बोला। वो दोनों घर पहुँच गए और सुपर्णा टॉयलेट करने के लिए bathroom ढूँढने लगी। माँ जी, bathroom कहाँ है? मुझे टॉयलेट जाना है। ये सुनकर सुपर्णा की सास बिमला ने कहा, bathroom? अंकुश ने तुम्हें कुछ कहा नहीं, हमारे घर में bathroom नहीं है, झाड़ियों में जाना होगा। ये सुनकर सुपर्णा चौंक गई। उस दिन कैसे भी करके सुपर्णा झाड़ियों के पीछे जाकर टॉयलेट कर लेती है। लेकिन रात को वो अंकुश से कहने लगी, देखो अंकुश, मैं सब कुछ मैनेज कर सकती हूँ, लेकिन बाहर शौच नहीं कर सकती। तुम जल्दी से कुछ इंतज़ाम करो। अगले दिन सुबह सुबह सुपर्णा को शौच के लिए खेत में जाना पड़ा। तभी भी ठीक से सुबह नहीं हुई थी, चारों तरफ़ अंधेरा था और खेत में बड़ी बड़ी घास होने की वजह से ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अरे ये बॉम्ब फटने की आवाज़ कहाँ से आ रही है? तभी एक बुढ़े ने कहा।
ये बॉम्ब फटने की आवाज़ नहीं है बहू, ये मेरे पेट में से आ रही है। वाह, कितने सुंदर हो तुम। शहर की लड़कियाँ बहुत सुंदर होती हैं।
सुपर्णा डर गई। असल में गाँव का एक बुढ़ा वहीं पर बैठकर शौच कर रहा था। अंधेरे में सुपर्णा उसी के पास जाकर बैठ गई। सुपर्णा डर के मारे वहाँ से दौड़कर भाग गई और घर लौटकर अंकुश को ये बात बताई। अंकुश ने उसके माता पिता से कहा,
पिताजी, सुपर्णा शहर की लड़की है, उसे एक शौचालय की ज़रूरत है।
लेकिन हमारे घर के अंदर शौचालय नहीं बन सकता, यही हमारी परंपरा है।
अरे, ये सब पुराने ख्यालात हैं माँ। पिताजी, आप तो कुछ कहिए।
मोतीलाल ने कहा,
हाँ वैसे हमें भी खेत में जाने में तकलीफ़ तो होती है। ठीक है, घर में नहीं तो उस तालाब के पास एक शौचालय बनाएँगे।
तालाब के पास पॉलीथीन से ढका हुआ एक शौचालय बन गया, लेकिन सुपर्णा इससे पूरी तरह खुश नहीं हुई, क्योंकि हर बार शौच करने के लिए उसे इतनी दूर जाना पड़ रहा था।
और ऊपर से पॉलीथीन का शौचालय कभी भी टूट सकता है, तेज हवा में टूट सकता है। पहले दिन सुपर्णा शौचालय में घुसी और देखा कि इसका दरवाज़ा ठीक से लॉक नहीं होता। अरे, ये कैसा शौचालय है? दरवाज़ा बंद नहीं होगा तो शांति से शौच कैसे करूँगी? शौचालय के बाहर मोतीलाल खड़ा हुआ था। उसने कहा,
दरवाजे को पकड़े रहो बहू, कुछ नहीं होगा, और थोड़ा जल्दी करो, मुझे भी जाना है।
सुपर्णा किसी भी तरह दरवाज़ा पकड़कर शौच करने लगी। ऐसे कुछ दिन बीत गए। मोतीलाल को पेट की समस्या थी, इसलिए उसे बार बार शौचालय जाना पड़ता था। इसकी वजह से सुपर्णा जब भी शौचालय जाती थी, मोतीलाल अंदर होता था। बाबूजी, आप हो क्या अंदर?
हाँ बहू, थोड़ा पेट खराब हो गया है मेरा।
ऐसे ही सुपर्णा को बाहर खड़े रहकर इंतज़ार करना होता था। आसपास के लोग ये सब देखकर हँसते थे।
<laughs> अरे वो देखो, शहर की लड़की शौचालय में घुसने के लिए खड़ी है।
अरे शहर की लड़कियाँ ऐसी ही होती है, खड़े रहेंगे लेकिन खेत में नहीं जाएँगे।
हमारी बहुएँ तो बहुत अच्छी है।
सुपर्णा ये सब सुनती थी और चुपचाप खड़ी रहती थी और ऐसे ही दिन बीत रहा था। और एक दिन सुबह सुपर्णा को ज़ोर से शौच आई तो वो दौड़ते हुए शौचालय गई और दरवाज़ा खोलते ही देखा कि उसका ससुर मोतीलाल अंदर बैठा हुआ है। सुपर्णा को बहुत शर्म आई। वो अपने पति के पास आकर रोने लगी। अंकुश अंकुश, ये मुझसे नहीं हो रहा। मुझे घर में ही अपने लिए शौचालय चाहिए।
लेकिन ये संभव नहीं है सुपर्णा, गाँव वाले ये नहीं होने देंगे, ये हमारे संस्कार के खिलाफ है।
लेकिन सुपर्णा नहीं मानी, वो रोती रही, लेकिन रोकर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अगले दिन वो फिर से शौचालय गई और दरवाज़ा खोलते हुए देखा कि दरवाज़ा बंद है। बाबूजी, आप अंदर हो क्या? आज फिर से? लेकिन अंदर से एक औरत की आवाज़ आई। मैं हूँ। औरत की आवाज़ सुनकर सुपर्णा चौंक गई। मैं मतलब कौन हो तुम? हमारे शौचालय में क्या कर रही हो? तभी शौचालय से गाँव की एक औरत निकल आई। क्षमा करना सुपर्णा, मुझे खेत में शौच करने से शर्म आती है, लेकिन घर में कोई शौचालय बनाने के लिए तैयार ही नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारे शौचालय में चली आई। मैं समझ सकती हूँ, लेकिन तुम लोग कुछ करते क्यों नहीं? क्या करें? मेरे पास एक आइडिया है, आज शाम को गाँव की सभी औरतों को यहाँ ले आओ। वो औरत बाकियों को भी जुटा कर ले आई। सुपर्णा ने उन लोगों से कुछ कहा। सभी खुश हो गए। रात को अंकुश घर आया।
सुपर्णा, खाना तैयार है क्या?
नहीं जी, मेरे पेट में दर्द है, आज खाना नहीं बना पाई। पानी पीकर सो जाओ। गाँव की सभी औरतें यही करने लगी। अगले दो दिन तक गाँव के किसी भी मर्द को खाना नहीं मिला। सभी परेशान हो गए।
अरे, एक साथ गाँव की सभी औरतों के पेट में दर्द कैसे हो सकती है?
कुछ तो गड़बड़ है भाई, डॉक्टर साहब को बुलाना पड़ेगा।
सुपर्णा पढ़ी लिखी थी। उसने डॉक्टर साहब के साथ पहले से ही बातचीत कर ली थी। डॉक्टर साहब आए और बोले,
देखो गाँव वालों, खुले में शौच करने की वजह से ही ऐसा हो रहा है। खुले में शौच करने की वजह से जीवाणु शरीर के अंदर जाते हैं।
अरे, लेकिन हम मर्दों को तो कुछ नहीं हुआ।
क्योंकि औरतों का शरीर कमज़ोर होता है, इसलिए ऐसा उन लोगों के साथ ही हुआ। हर घर में शौचालय बनाओ, नहीं तो सभी बीमार पड़ जाओगे और किसी को खाना नसीब नहीं होगा।
ये सुनकर सभी के होश उड़ गए और अगले एक हफ़्ते के अंदर हर घर में शौचालय बन गया।
सुपर्णा के लिए घर में एक अलग से शौचालय बनाया गया। सुपर्णा बहुत खुश हुई और ऐसे ही गांव की सभी औरतें खुशी खुशी रहने लगी।